नमस्कार साथियों, Kuchaman online classes YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है जिला दर्शन। दोस्तों, जिला दर्शन के अंदर जो नए 19 जिले बनाए गए हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे कि 19 जिलों के अंदर चाहे भूगोल हो, चाहे इतिहास हो, चाहे कला संस्कृति हो, इनमें से कौन कौन सा पार्ट है जो नए जिलों के अकॉर्डिंग बनेगा। दोस्तों, बाकी पुराने जिले हमें याद रह जाएंगे, लेकिन नए जिलों में कौन कौन सा भाग चला जाएगा। जैसे आज हम यहां पर अनूपगढ़ के बारे में बात करेंगे तो अनूपगढ़ दो जिलों से बना है, एक बीकानेर से लिया गया, एक श्री गंगानगर से लिया गया। तो यहां से कौन कौन सी जगह है जो अब अनूपगढ़ में चली गई है, बीकानेर और श्री गंगानगर से। तो ये संपूर्ण जानकारी है वो प्रतिदिन 19 दिन तक रेगुलर प्रतिदिन एक एक वीडियो आएगा और एक एक जिले के बारे में कंप्लीट जानकारी आपको दी जाएगी। तो एक बार इस क्लास को आप अंत तक देखना, आपको पता चलेगा कि किस प्रकार की ये क्लास रहने वाली है। तो शुरू के अंदर वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों चलते हैं आज की इस क्लास की और। दोस्तों हम छोटी क्लास होगी, आराम से आपको एक एक चीज है वो देखना है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं आज सबसे पहले अनूपगढ़ जिले की। दोस्तों अनूपगढ़ देखिए, एक एक चीज हमें पढ़नी है। अनूपगढ़ को अगर हम राजस्थान का नक्शा उठाकर देखते हैं तो ये तो आपके सामने राजस्थान का नक्शा है, इसमें देखिए अनूपगढ़ यहां पर है, ये रहा अनूपगढ़। तो दिशा की अगर बात की जाए तो ना तो उत्तर में और ना पश्चिम में, मिडल में आ रहा है, उत्तर पश्चिम दिशा के अंदर जो है आपका क्या आ रहा है, अनूपगढ़ आ रहा है दोस्तों, आ रहा है ना। अब इसके अलावा देखिए इंपॉर्टेंट चीज यहां पर देखिए, पहले श्रीगंगानगर बीकानेर ये पाकिस्तान के साथ क्या बनाते थे, सीमा बनाते थे, लेकिन अब गंगानगर के साथ आपका अनूपगढ़ भी किसके साथ सीमा बना रहा है, पाकिस्तान के साथ सीमा बना रहा है। तो कहने का मतलब अब पाकिस्तान के साथ एक तो हो गया श्री गंगानगर, दूसरा हो गया अनूपगढ़, तीसरा हो गया बीकानेर, चौथा हो गया जैसलमेर, पांचवा हो गया बाड़मेर। ये क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान के साथ सीमा बना रहे हैं। तो जीके बदल गया। आप ये सोच रहे हैं कि अब जब भर्तियां आएगी तो उनमें, हाँ महीने दो महीने में जो भर्तियां उनमें पुराना जीके आएगा, लेकिन उसके बाद जो भर्तियां आनी है यानी अक्टूबर के बाद जो भर्तियां होनी है उनमें कंप्लीट नया जीके है वो पूछा जाएगा दोस्तों। इसलिए एक एक चीज को समझना जरूरी है दोस्तों, समझिए। अब चलिए देखिए हम शुरू करते हैं इस वीडियो को, थोड़ा ध्यान से इसको समझना है, एक एक चीज आपके दिमाग में उतरनी चाहिए। यहां से यहां पर देखिए, सबसे पहले जो अनूपगढ़ जिला बनाया गया है इसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं कि यह अनूपगढ़ कहां से लिया गया है। तो देखिए अनूपगढ़ का नक्शा है यहां पे, ये यहां से देखिए आगे ये गंगानगर बन जाता है, यहां से ये बीकानेर है, यहां पर ये बीकानेर है दोस्तों यहां तक, और यहां पर वापस गंगानगर लग जाएगा, ये बीकानेर का एरिया आता है। सबसे पहले आपको बता दूं कि अनूपगढ़ है जो जंगल प्रदेश, जो बीकानेर को हम बोलते हैं ना जंगल प्रदेश, प्राचीन समय में जंगल प्रदेश का हिस्सा था ये। किसका था?
जांगल प्रदेश का, याद रखना है। बाकी पुराना नाम इसका क्या है तो आगे नोट्सों की तरह जो साइड में लिखे हुए हैं इनमें आपको समझ में आ जाएगा। समझिए यहां पे। अब देखिए यहां पे, यहां पर अगर हम अनूपगढ़ की बात करते हैं तो अनूपगढ़ का निर्माण देखिए, अनूपगढ़ जिला बीकानेर संभाग में स्थित है। अनूपगढ़ जिला किसमें आएगा? बीकानेर संभाग में आएगा। अब देखिए बीकानेर संभाग के अंदर चार जिले हैं बीकानेर संभाग में। अगर हम संभाग की बात करते हैं यहां पे एक एक जानकारी लीजिए। संभाग है हमारे यहां पे बीकानेर, बीकानेर में चार जिले हैं जिनमें आपका गंगानगर है, श्री गंगानगर बोलते हैं वैसे, हनुमानगढ़ है, हनुमानगढ़ है, अनूपगढ़ है और बीकानेर है। ये चार जिले हैं जो किसमें आएंगे आपके? बीकानेर संभाग के अंदर आएंगे दोस्तों, समझ गए। अब देखिए यहां पे जो आपका अनूपगढ़ है ये राजस्थान के दो जिलों के साथ सीमा साझा करता है। एक तो है श्री गंगानगर और दूसरा है बीकानेर, यानी कि अनूपगढ़ दो जिलों के साथ सीमा साझा कर रहा है और किसी भी प्रकार की अंतर्राज्यीय सीमा का निर्माण नहीं कर रहा है, सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहा है। वो किसके साथ बना रहा है? ये रेड क्लिफ रेखा कहां पर लग रही है? पाकिस्तान के साथ। तो अनूपगढ़ पाकिस्तान के साथ क्या बनाता है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है और दो राज्यों के साथ, सॉरी दो जिलों के साथ सीमा बनाता है दोस्तों, समझ गए। तो अनूपगढ़ जिला है जो बीकानेर संभाग में स्थित है। अनूपगढ़ का निर्माण श्री गंगानगर और बीकानेर जिले से क्षेत्र तोड़कर किया गया, यानी कि जो यहां पर ये लाइन को छोड़कर अलग भाग दिखाई दे रहा है आपको सेम कलर के अंदर, लाइनिंग वाला दो भागों में दिखाई दे रहा है ना, यहां पे देखिए ये जो भाग है ना ऊपर वाला ये भाग, ये तो गंगानगर का है और जो नीचे लाइनिंग वाला भाग है ये बीकानेर का भाग है, जिसको तोड़कर उन जिलों से लेकर अनूपगढ़ जिले का निर्माण है वो किया गया दोस्तों। अनूपगढ़ दो जिलों बीकानेर व गंगानगर और पाकिस्तान के साथ सीमा बनाता है, दो जिलों के साथ, और अंतर्राष्ट्रीय बात करें तो पाकिस्तान के साथ, जो जिस रेखा का नाम क्या है, रेड क्लिफ रेखा है दोस्तों। अब यहां से क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा बनकर आएगा कि सर ये जो रेड क्लिफ रेखा अनूपगढ़ बना रहा है पाकिस्तान के साथ, इसकी लंबाई कितनी है? तो मित्रों इसका आपको अभी इंतजार करना होगा, जब राजस्व विभाग के द्वारा कंप्लीट एक एक जानकारी आएगी, आंकड़े आएंगे तब होगा, लेकिन इसमें अभी विस्तृत समय लगेगा। तो यह जानकारी तो हम बाद में भी ले सकते हैं क्योंकि छोटी है, क्षेत्रफल और सीमा यही तो है, बाकी जानकारी यहां पर आपकी आ जाएगी दोस्तों। अब दूसरी बात, अब यहां पर है कि सबसे लंबी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है वो जैसलमेर ही बनाता है, उसमें कोई बदलाव ही नहीं हुआ तो वो ही बनाएगा दोस्तों, समझ गए आप। अब छोटी सीमा कौन बनाता है इसको लेकर अभी आपको इंतजार करना होगा दोस्तों। अब आगे चलिए मित्रों, नेक्स्ट डायग्राम की ओर अगर हम चलते हैं तो देखिए एक एक जानकारी आएगी आपके सामने।
बीकानेर से दो तहसील, एक तो खाजुवाला, दूसरी छत्तरगढ़ ली गई, और गंगानगर से रायसिंह नगर, रावला, विजयनगर, अनूपगढ़, घड़साना, कुल पांच तहसील ली गई है। देखिए घड़साना रावला, रावला घड़साना ये साथ में बोले जाते थे पहले, नजदीक ये दोनों, तो रावला घड़साना साथ ही बोले जाते थे, लेकिन वर्तमान के अंदर ये क्या है, दोनों ही तहसीलें हैं दोस्तों। अब जब आपने कल या परसों जब ये नई घोषणा की गई थी इनकी गठित की, तो वहां पर आपने देखा होगा कि अनूपगढ़ है उसमें छह तो उपखंड है, लेकिन तहसीलों की संख्या कितनी है, सात तहसीलें, छह उपखंड सात तहसीलें, समझ गए। अब देखिए जिला मुख्यालय है ना आपका, ये अनूपगढ़ ही होगा। जिला मुख्यालय कहां पर रहेगा, नाम अनूपगढ़ नहीं दिया गया, जिला मुख्यालय भी अनूपगढ़ ही रहेगा दोस्तों, समझ गए यहां पे। अब चलिए आगे नेक्स्ट में हम चलते हैं, तो नेक्स्ट और जानकारी लीजिए, छोटे वीडियो होंगे, कंप्लीट जानकारी आपको दी जाएगी, एक एक जानकारी। इसमें देखिए एक बार आप, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अनूपगढ़ को लेकर अगर बनेगा अब तो यह बनेगा, अनूपगढ़ का पुराना नाम चुगेर था, चुंगेर, चुगेर, इस नाम से इसको जाना जाता था। वैसे अनूपगढ़ है ना, जो प्रॉपर जो जिला मुख्यालय बनाया अनूपगढ़, ये गंगानगर का बाग है। किसका बाग है? गंगानगर का बाग है। अनूपगढ़ एक चीज से और भी प्रसिद्ध है, वो है इंदिरा गांधी नहर। इंदिरा गांधी नहर है जो अनूपगढ़ से आगे निकलती हुई कहां से, घड़साना की ओर निकलती है दोस्तों, समझ गए आप यहां पे। अनूपगढ़ है जो गग्गर नदी के किनारे है। अनूपगढ़ किस नदी के किनारे है? गग्गर नदी के किनारे आपका अनूपगढ़ है वो स्थित है दोस्तों। अब देखिए यहां पे हमने यह बता दिया कि अनूपगढ़ के अंदर छह उपखंड है और सात तहसीलें हैं, यह चीज तो हमने देख ली। लेकिन देखिए ये ऊपर वाली है जो आपके गंगानगर से निकल गई ये तो, और ये दो निकल गई बीकानेर से। तो बीकानेर और गंगानगर में कितनी तहसीलें बची है ये भी तो जानकारी जरूरी है। तो देखिए वर्तमान में गंगानगर में छह और बीकानेर में आठ तहसील बची है। गंगानगर में छह तहसील है और बीकानेर में आठ तहसील है दोस्तों। एक चीज आपने ऊपर पढ़ा है कि अनूपगढ़ का पुराना नाम था चुंगेर। यहां पे ऊपर देखिए न की बिंदी नहीं लगी हुई, यह लगा देता हूं। चुंगेर नाम था अनूपगढ़ का, पुराना नाम क्या था? चुंगेर था। अब देखिए चुंगेर इसका नाम पड़ा, तो यहां पर एक दुर्ग है जिसका नाम चुंगेर दुर्ग है। वर्तमान में उस दुर्ग को अनूपगढ़ दुर्ग कहा जाता है। जब नाम परिवर्तन हुआ तो उसका नाम अनूपगढ़ हो गया। पहले जब अनूपगढ़ का नाम ही चुंगेर था तो उस दुर्ग को भी चुंगेर के नाम से जाना जाता था। अब देखिए 1678 ईस्वी के अंदर बीकानेर के राजा थे अनूप सिंह, उन्होंने यहां पर चुंगेर दुर्ग बनवाया था। तो 1678 के अंदर अनूप सिंह ने अनूपगढ़, वर्तमान अनूपगढ़ है, वहां पर चुंगेर दुर्ग का निर्माण है वो करवाया था, समझ गए। अब देखिए यहां पर अगर हम हिस्ट्री देखें या कला संस्कृति देखें या भूगोल की दृष्टि से देखें तो भूगोल जो चीज बनेगी, क्षेत्रफल है, सीमा है, वो बाद में आएगी, अभी राजस्व विभाग ने जानकारी नहीं दी है उसके बारे में। तो दो चीजें हैं, एक तो आपका रायसिंह नगर और दूसरा जो आपका है वो है घड़साना। यहां से दो क्वेश्चन बनते हैं। बाकी चाहे खाजूवाला हो, चाहे छत्तरगढ़ हो, चाहे रावला हो, चाहे अनूपगढ़ हो, चाहे विजयनगर हो, यहां से कोई डीपली क्वेश्चन नहीं बन रहा है। और बाकी अगर क्वेश्चन बनेगा तो जब हम जैसे हिस्ट्री की क्लासेस शुरू करेंगे ना, ये 19 जिले के बाद, चाहे कला संस्कृति हो चाहे राजस्थान का इतिहास हो, वहां पर पढ़ेंगे तो यहां चीजें आ जाएगी। लेकिन आपने पढ़ा भी है राजस्थान जी के अच्छी तरह, तो ये ऐसे नाम है जो आपको बहुत कम न के बराबर कहीं पर सुने होंगे दोस्तों। घड़साना किसान आंदोलन हुआ था, अंतिम किसान आंदोलन था 2004 के अंदर, ये घड़साना किसान आंदोलन है जो हुआ था। और इस किसान आंदोलन के बाद दो आयोग गठित किए गए थे, एक तो केजरीवाल और दूसरा आयोग। केजरीवाल व गोयल आयोग का गठन इस किसान आंदोलन के बाद किया गया था दोस्तों। तो यह जानकारी भी आपके लिए क्या रहेगी, इंपॉर्टेंट रहेगी। आगे चलिए दोस्तों, आगे है आपकी जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है, ध्यान से देखिए। एक बार जो लिखा हुआ उसको छोड़ दीजिए, एक बार जो आपको ये आपके अनूपगढ़ जिले का नक्शा दिखाई दे रहा है इसको थोड़ा ध्यान से देखिए। देखिए यहां पर ये मुंह बन रहा है, ये देखिए पीछे वाले पैर, ये आगे वाले पैर, ये ऊपर देखिए सर के बाल, देखिए आराम से देखिए किस प्रकार की आकृति है। जैसे कि शेर पीछे पैर, पीछे वाले पैर तो इकट्ठे कर रखा है, आगे वाले पैर खड़े करके क्या हुआ, बैठा हुआ है। अनूपगढ़ की आकृति, इस चीज को ध्यान से देखिए। वैसे देखिए कुत्ता की आकृति भी यही होती है और शेर की आकृति भी यही है, लेकिन अगर ये जो ऊपर वाला भाग इसको देखते हैं तो ये क्या ऐसा लगता है कि यहां पर गहरे लंबे बाल है, और लंबे बाल किसके होंगे, शेर के होंगे। तो अनूपगढ़ की आकृति, जिलों की आकृति पूछी जाती है। वो तो क्या कि 33 जिले थे तो बच्चों ने अंगुलियों पर रट ली थी आकृतियां, इसलिए नहीं पूछी जाती थी, अब पूछी जाएगी वापस। तो बेटे शेर की तरह है अनूपगढ़ की आकृति दोस्तों। दूसरी चीज हम ये भी बोल सकते हैं कि पाकिस्तान के समान है इसकी आकृति। लगभग पाकिस्तान का अगर आप मैप देखोगे, मैंने यहां पे लिया नहीं है, लेकिन अगर आप देखोगे तो समान सा दिखाई देगा अनूपगढ़ दोस्तों। इसके अलावा देखिए यहां पर एक चीज और है अनूपगढ़ के अंदर, वो भी इंपॉर्टेंट है। लैला मजनू, आपने नाम तो बहुत सुना होगा। लैला मजनू की इकलौती मजार है ना, वो अनूपगढ़ के सीमावर्ती गांव बिंजोर में है। लैला मजनू की इकलौती मजार है जो कहां पर है, अनूपगढ़ का सीमावर्ती गांव है बिंजोर, वहां पर दोस्तों। एक चीज जो हम देखिए यहां ऊपर देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, देखिए ये रहा राय सिंह नगर, इंपॉर्टेंट चीज।
गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़, गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़ रायसिंह नगर तहसील में आता है। एक बार आप सीधा सर्च कीजिए गूगल पर और चेक कर लीजिए। पहले हम गंगानगर में पढ़ते थे, अब देखिए गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़ रायसिंह नगर तहसील के डाबला गांव में, कहां पर है? डाबला गांव के अंदर दोस्तों। तो यह हो गया आपका अनूपगढ़ जिला। अब इसके अंदर देखिए जो इतिहास क्लासेस करती, भूगोल से जो क्वेश्चन बन रहे थे, जो मुख्य क्वेश्चन थे वो तो मैंने ले लिए और इसी प्रकार लेकर आऊंगा प्रतिदिन। लेकिन जो अब आगे जो बड़े क्वेश्चन या विस्तृत अध्ययन करेंगे वहां पर आपको एक एक जानकारी भी मिल जाएगी। लगभग आपको समझ में आ गया होगा यहां पर कि अनूपगढ़ है वो कहां पर है। सबसे बड़ी चीज है, देखिए आप अगर जीके को शुरू से पढ़ रहे हैं तो पहले आपको बता देता हूं, इससे पहले वाला वीडियो है उसको जरूर देख लेना, संभाग के अनुसार जिले। क्यों? क्योंकि जब तक आपको जिलों का पता ही नहीं है कि जिला है कहां पर, तो आप राजस्थान जीके को नहीं पढ़ पाएंगे। इसलिए सबसे पहले वहां पर मैंने ट्रिक के द्वारा 10 संभाग 50 जिले याद करवाए हैं, तो उस वीडियो को आप देखिए और अपने जिले है ना उनको दिमाग में सेट कीजिए कि ये जिला यहां पर है। अब आपको जल्दी से कोई पूछ ले कि डिग जिला कहां पर है, तो एकदम आपको पता ही नहीं है, और पता होता है कि भरतपुर से जस्ट ऊपर है, चल जाएगा ना पता, इस वजह से। तो ये आपका है अनूपगढ़ जिला, समझ गए यहाँ पे, जिसके अंदर 7 तहसीलें, 6 उपखंड है, एक और पाकिस्तान लगता है, दूसरी ओर दो और जिले लगते हैं, एक श्री गंगानगर, दूसरा बीकानेर। जो साथी यहां पे सोच रहे हैं चूरू की, तो चूरू यहां पे आ जाता है, यानी कि इस प्रकार देखिए यहां पर गंगानगर है और यहां से वापस ये बीकानेर आ जाएगा, चूरू यहां पर आएगा, तो चूरू इसके साथ सीमा साझा नहीं करता है। पहली क्लास लेकर आया हूं नए जिलों के आधार पर, नए जिला दर्शन में, तो इस क्लास को प्यार देना आपका काम है, अधिक से अधिक शेयर करना, और कैसी लगी ये क्लास आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल इसी टाइम नेक्स्ट क्लास के अंदर। जय हिंद, जय भारत।